Ram Ram, जय हिंद। आज हम बात करेंगे यार कि 1600 मीटर के, ठीक है, 1600 मीटर के हमें जो चार चक्कर लगाने हैं। अब थोड़ा सा इसको उल्टा लिख दिया है हमने, मतलब कि 400 मीटर के चार चक्कर जो कि 1600 मीटर हो गया, ठीक है, क्योंकि अधिकतर ग्राउंड में यही होता है कि 400 मीटर के चार चक्कर होते हैं और 1600 मीटर होता है। सबसे पहली बात, जब भी जब ग्राउंड के अलावा नॉर्मल, मतलब जो भर्ती ग्राउंड है उसके अलावा जब तुम नॉर्मल रनिंग करते हो, हमेशा इस बात का ध्यान रखा करो कि तुम दूरी को नाप लो कि वाकई में तुम जितना तुम्हें चाहिए उतना तुम दौड़ रहे हो या नहीं। कि मतलब अगर जो तुम सोच रहे हो कि ये 400 मीटर का ग्राउंड है, एक बार उसको ज़रा उसकी नाप जोख तो कर लो कि सच में 400 मीटर का है भी या नहीं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि तुम लोग 400 मीटर सोच के दौड़ते हो, 380 370 निकलता है, बाद में होती है दिक्कत। तो सबसे पहला यही है कि जो जिस भी ग्राउंड में तुम हो उसको मेजर कर लो कि वाकई में वो है उतने मीटर का जितने मीटर का तुम समझ रहे हो उसको, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ और बात कर लेते हैं स्टेमिना बूस्टर की। हर वीडियो में तुम सुनते होगे, उसके पीछे रीज़न यही है कि यार हम जो लॉन्च करने वाले हैं उसको बड़े लेवल पे, उससे पहले हम चाहते हैं कि ये जो भी तुम लोग देख रहे हो हमसे पहले जुड़े उनके पास कम रेट में पहुंच जाए ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि ज़रूरत सबको पड़ेगी और ये पहुंचेगा सबके घर में। सोल बारह सौ पचास रुपये का भी अवेलेबल हो जाएगा, चालीस पैंतालीस दिन चलता है, इसके बाद तुम्हें लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती दोबारा। इस नंबर पे पेमेंट करना होता है जो कि है बहत्तर छः सौ अट्ठासी जीरो पंद्रह अठहत्तर। इसी नंबर पे पेमेंट का स्क्रीनशॉट और एड्रेस सेंड कर देना, घर पे हम तुम्हारे पहुंचा देंगे। और पर्सनल ट्रेनिंग जिनको लेनी हो इसी नंबर पे व्हाट्सएप करके उसकी भी डिटेल्स ले सकते हैं, ठीक है। 400 मीटर की जब हम चार की बात करते हैं तो हमारा मान लो ये ग्राउंड है, ठीक है, ये अब ये जो जगह होती है वो होती है लगभग 120 मीटर, अक्सर ग्राउंड में देखते हैं हम, ये होती है 120 मीटर और ये रहेगी 80 मीटर, ठीक है, 80 मीटर। हमारी जो बिल्कुल इसको ब्रेक डाउन करेंगे डिटेल में, हमारी जो रेस जो होती है वो उसका जब ब्रेक डाउन मतलब उसका जब टाइमिंग सबसे कम आती है वो आती है इस कर्व में, इस कर्व में जब हम टर्न ले रहे होते हैं, जब हम टर्न ले रहे होते हैं, जब वहाँ से हम टर्न लेते हैं तो हमारी सबसे कम आती है। तो हम सबसे पहले स्टेप में बात करेंगे कि जब भी तुम यहाँ से रनिंग कर रहे हो कोशिश ये किया करो कि इसको आउटर साइड से कवर मत करो, ठीक है, इसको आउटर साइड से कवर मत करो, हो सके तो अंदर की तरफ से कवर करो, ठीक है। क्या होता है कि ग्राउंड जब होता है तो एक बाहरी एरिया भी होता है, क्योंकि जब तुम बाहर से कवर करते हो तो दस बीस मीटर का तुम्हें एड ऑन करना पड़ता है और जिसकी वजह से तुम्हें फिर आखिरी में दिक्कत होगी। तो कोशिश ये करो कि ग्राउंड की जो बाउंड्रीज हैं उसके जितना करीब रहोगे कर्व में, ग्राउंड की, ये देखो ये जो ग्राउंड की बाउंड्री है इनके जितना ये करीब रहोगे, करीब करीब, तो तुम कम से कम 10 से 20 मीटर अपना बचा लोगे, 10 से 20 मीटर अपना बचा लोगे जितना भी तुम ग्राउंड के करीब रहोगे, बॉर्डर के करीब रहोगे, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ यही है कि जितने भी बाउंड्रीज है उसके बहुत तुम करीब रहोगे, जिससे कि तुम्हारे एक्स्ट्रा मीटर्स बच जाए, ठीक है। बाहुबली बनने की जरूरत नहीं है कि तुम्हें बहुत बढ़िया रनिंग आती है, वो बाद में देखी जाएगी, अभी के लिए इतना करो, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या करनी है, पहला तो ये हो गया। दूसरा काम तुम्हें क्या करना है कि जब भी तुम शुरुआत करते हो तो यहाँ से लड़कों को पिछाड़ने की कोशिश फिफ्टी परसेंट की होनी चाहिए। फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट का मतलब क्या होता है कि तुम्हें यहाँ से लड़कों को पीछे भी करना है, क्योंकि अगर यहाँ से तुमने पीछे मतलब तुम पीछे हो गए तो आखिरी तक शायद पीछे ही बने रहो, क्योंकि आर्मी में तो वो नहीं निकलने देते। लेकिन नॉर्मल रनिंग की हम बात करें तो फिफ्टी फिफ्टी है। अगर तुम्हारी रनिंग अच्छी है, तुम काफ़ी दिन से रनिंग करे हो, तब तुम लौंडों को काट के आगे निकल जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर कहीं पर ऐसी रेस है जहाँ पर तुम्हें टाइमिंग के नंबर नहीं मिलने कि तुम अगर चार साढ़े पाँच मिनट में आ गए, पाँच पैंतालीस पचास में आ गए तो तुम्हें नंबर ज़्यादा मिल जाएंगे। अगर ऐसा नहीं है तो तुम्हें किसी को काटने की ज़रूरत नहीं है। इसीलिए हमने फिफ्टी परसेंट लिखा है कि अगर तुम आर्मी की रनिंग देने जा रहे हो या कहीं पे ऐसा कि रनिंग के नंबर मिलने, तब तुम लड़कों को काट के शुरुआत से ही आगे निकलने की कोशिश करो। बट अगर तुम्हें सिर्फ टाइमिंग पे पहुंचना है तो कोशिश ये करो, कोई ज़रूरत नहीं काटने की तुम, और ये भी नहीं कि पीछे पीछे रनिंग करो, अपनी पेस बना के अपनी जगह बना लो, ठीक है। दूसरी चीज़, तीसरी चीज़ क्या करनी है, कभी भी जब 1600 मीटर की बात होती है, ठीक है, तो पहले 100 मीटर बहुत अहम होते हैं। पहले 100 मीटर में सबसे आगे निकलने के लिए स्प्रिंट नहीं मारना होता है, जिसको बोलते हैं सूट। सबसे पहले चक्कर में स्प्रिंट नहीं मारना होता है, सूट नहीं मारना होता है। क्यों नहीं मारना होता है, उसके पीछे रीज़न ये है कि अगर सूट मारते हो तो जितनी स्ट्रेंथ है, जितना सब कुछ है वो पहले झोंक दी तुमने, अब जो तुम्हें सस्टेन करना है चार चक्करों के लिए, उसके लिए दम बचेगी नहीं। फिर काटना है लड़कों को, लेकिन इतना नहीं कि सबको काटना है, ठीक है। अब हम आखिरी बात उनके लिए कर देते हैं जिनकी रेस में बिल्कुल दम नहीं लगती है या फिर वो रेस में बहुत ही ज़्यादा मतलब कमज़ोर हैं बेचारे। कोशिश ये करो कि एक बंदे आगे को देख के चलो, ठीक है। जब तुम रनिंग करते हो तो अपनी जो पेस है उसको बना के चलो और साथ में आगे जो बंदा दौड़ रहा है उसको टच करने की कोशिश करो। जब उस तक पहुंचते हो तो एक आगे का टारगेट बनाओ। ये छोटे-छोटे टारगेट बना के ही तुम रनिंग अपनी कवर कर पाओगे। तुम ये सोचो कि डायरेक्ट तुम 1600 मीटर को सोच के रनिंग करोगे, रनिंग तुम नहीं कर पाओगे। इसलिए छोटे टारगेट बनाओ। अभी तुम यहाँ पे हो, सामने वाले को देखो कि कहाँ पे है वो, उस तक पहुँचो। जब उसके पास पहुँच गए तो उसके बाद आगे वाले के पास पहुँचो। ऐसे करते करते तुम्हारे 1600 मीटर आसानी से हो जाएंगे, वरना तुम इसी में फंसे रहोगे लूप में, ठीक है, और तुम पूरा दौड़ भी नहीं पाओगे, इतना समझ लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Ram Ram, जय हिंद।